जय हिंद दोस्तों, मैं सत्यम तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार और आपके अपने YouTube channel agri journey में। तो दोस्तों आज यहां पे जो आपकी Animals Husbandry की जो सेकंड मॉक टेस्ट सीरीज़ है इसको यहाँ पे अपन सॉल्व करने वाले हैं। सारी जो आपकी MCQ है, सारे न्यू क्वेश्चन है आपको सभी ने आपने पहले भी जो है फर्स्ट MCQ series देखी होगी, अगर नहीं देखी तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप उस MCQ को सीरीज़ को देख सकते हैं, ठीक है। उसमें बहुत इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन थे और Animals Husbandry की सेकंड जो आपकी MCQ series है इसको भी अपन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप आपके सारे डाउट्स यहाँ पे इस जो है MCQ series के माध्यम से आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर होने वाले, क्योंकि मैं चारों ऑप्शन का यहाँ पे आपके जो चारों ऑप्शन रहते हैं इसका चारों का एनालिसिस करने वाला हूँ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज है, कॉपी पेन साथ में लेके बैठे, ठीक है, और फिर क्वेश्चन सीरीज को अपन सॉल्व करते हैं। लेकिन इससे पहले का चैनल पर नया है हो आप लोग सभी लोग तो चैनल को जरूर एक बार सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि आने वाली छोटी से छोटी वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलते रहे, ठीक है। और अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो Agri journey करके हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप चाहे तो जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए बिना देरी के जो आपकी क्वेश्चन सीरीज को स्टार्ट करते हैं और लाइक जरूर कर दीजिएगा भाई एक भाई सभी लोग, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपका जो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अंडाशय के हार्मोन्स हैं, यानी अंडाशय के जो हार्मोन्स हैं, एक मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे जो है एक पेज सेंड किया था, अगर आप लोगों ने देखा हो, उसमें सारे हार्मोन्स का कनेक्शन दिया हुआ था, किस हार्मोन का कनेक्शन शरीर के कौन से अंग से है, ठीक है। तो वो आपको याद रखना है, वो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। एनिमल एनाटॉमी का ये क्वेश्चन है कि अंडाशय के हार्मोन्स हैं, यानी अंडाशय का ऐसा कौन सा हार्मोन्स है भाई जो अंडाशय से बिलोंग करता है, बताएं भाई। तो आप देख सकते हो FHS hormones है ना, सियानो उद्दीपक हार्मोन्स बोलते हैं FHH को, याद रखना, सियानो उद्दीपक हार्मोन्स। ऑप्शन नंबर बी बोल रहा है कि LH मतलब luteinizing hormones, option number C आप देख सकते हो प्रोलैक्टिन, ऑप्शन नंबर डी है एस्ट्रोजन। तो कौन सा भाई ऐसा हार्मोन्स है जो अंडाशय में पाया जाता है, सीधे सीधे कहने का मतलब है, बताएं भाई कौन सा ऐसा हार्मोन्स है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर है आपका एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन को मादा हार्मोन्स भी बोला जाता है, आपको सभी को पता है, ठीक है। एस्ट्रोजन को क्या बोला जाता है? मादा हार्मोन्स, याद रखना। जबकि टेस्टोस्टेरोन जो है आपका नर हार्मोन्स कहलाता है, टेस्टोस्टेरोन है ना, जो कि वृषण के निर्माण में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है आपका, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का याद रखना आंसर क्या होगा, राइट आंसर होगा आपका डी, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे आपके सेकंड नंबर क्वेश्चन की। तो सेकंड आप देख सकते हो पशु ब्याने के कितने समय बाद, बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पशु ब्याने के कितने समय बाद दूध निकालना चाहिए? भाई पशु ब्याने के कितने समय के बाद दूध निकालना चाहिए? After how much time the milk should come out.
Very very important question है, अभी एक भी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, एक भी बार नहीं आया एग्जाम में, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पशु ब्याने के कितने समय बाद दूध निकालना चाहिए भाई, कितने समय बाद दूध निकालना चाहिए? तो 15 से 20 मिनट के बाद, 25 से 30 मिनट के बाद, या 35 से 40 मिनट के बाद, या 40 से 45 से 50 मिनट के बाद। कितने मिनट के बाद जो है पशु से दूध निकालना चाहिए ब्याने के? आपको पता है ब्याने के बाद क्या निकलती है, खीस, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कोलेस्ट्रोजन, ठीक है। तो बताएं यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, कितने टाइम के बाद जो है आपको यहाँ पे दूध निकालना चाहिए? तो याद रखना यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा, 15 से 20 मिनट के बाद, ठीक है। याद रखना आफ्टर 15 से 20 मिनट के बाद। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो राइट आंसर है, ए क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट आंसर होगा आपका, पशु के ब्याने के 15 से 20 मिनट के बाद जो आप यहाँ पे दूध निकालना चाहिए, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे, न्यू क्वेश्चन है आपका ये, ठीक है। अभी तक शायद मेरे हिसाब से आप लोगों ने क्वेश्चन नहीं देखा होगा, न्यू क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। और आपका ये क्वेश्चन जो है एनिमल डिसीज से बिलोंग करता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। IIL Hyderabad ने FMD के लिए किस टीके को प्रस्तुत किया? ठीक है, IIL Hyderabad में स्थित है, तो इसने FMD foot and mouth disease, खुरपका मुंहपका के लिए कौन से टीकों को यहाँ पे प्रस्तुत किया है भाई, कौन सा टीका निकाला है? देख सकते हो आप यहाँ पे, तो ऑप्शन भी दिया हुआ PTB, GTB, यानी PTB आप poly tissue culture vaccine, option number B है गॉट टिश्यू कल्चर वैक्सीन, आपको सभी को पता पड़ा होगा आप लोगों ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ आपका ट्रायोबैक, ऑप्शन नंबर डी में उन्होंने पूछा हुआ कि हीपा हीबा है ना, हीपा हीपी, कुछ इस नाम से यहाँ पे वैक्सीन दिया हुआ, थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है, ठीक है। तो याद रखना आप लोग यहाँ पे जो IIL Hyderabad ने जो वैक्सीन निकाला था फुट एंड माउथ डिसीज का, उसका नाम था ट्रायोवैक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रायोवैक नाम का जो है रक्षा यहाँ पे जो है डोज निकाला हुआ था, वैक्सीन निकाला हुआ था, ठीक है। रक्षा, इसको रक्षा क्या बोलते हैं, रक्षा ट्रायोवैक के नाम से इसको जो है जाना जाता है मार्केट में, रक्षा ट्रायोवैक। तो याद रखना आप क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पे सी आपका राइट आंसर होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपकी फोर्थ की, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या बोल रहा है आपका, पर्याप्त दूध उत्पादन के लिए पशुओं को प्रतिदिन कम से कम कितना हरा चारा देना चाहिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पर्याप्त दूध उत्पादन के लिए अगर आपको एक गाय या भैंस से पर्याप्त मिल्क जो है लैक्टेशन करना है या पर्याप्त मिल्क उत्पादन करना है, दूध उत्पादन करना है, तो उसको प्रतिदिन कम से कम कितना हरा चारा खिलाना चाहिए, है ना। बताएं अभी कितना हरा चारा आप सकीलेंट जो फोडर है वो कितना खिलाओगे आप मिल्क प्रोडक्शन के लिए एनिमल को पर डे की आप बात की हुई है। तो ऑप्शन भी आप देख सकते हो, 18 से 10 किलो, सॉरी 8 से 10 किलो, 15 से 20 किलो या 22 से 25 किलो, या ऑप्शन नंबर डी भी आप यहाँ पे देख सकते हो 28 से 30 किलो। तो कितना आप एक जो है दूध दे, मतलब एक प्रतिदिन एक दूध देने वाले पशुओं को मतलब पर्याप्त दूध उत्पादन के लिए कितना चारा खिलाओगे? तो क्या राइट आंसर होना चाहिए भाई आपके अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 4 का कितना चारा खिलाना चाहिए बताएं भाई। क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो यहाँ पे राइट आंसर है वो है 15 से 20 किलोग्राम। याद रखना 15 से 20 किलोग्राम चारा खिलाते हैं भाई अगर एक पर्याप्त दूध उत्पादन करना है, अगर आपको एक पशु से पर्याप्त मिल्क प्रोडक्शन करना है तो उसको प्रतिदिन कम से कम हरा चारा कितना खिलाना चाहिए, 15 से 20 किलो यहाँ पे उसको हरा चारा खिलाना चाहिए। जबकि सूखा चारा अगर आपसे कभी कोई पूछो ऑप्शन में कि पर्याप्त मिल्क उत्पादन के लिए सूखा चारा कितना खिलाना चाहिए, तो सूखा चारा याद रखना 8 से 10 किलोग्राम यहाँ पे उसको सूखा चारा खिलाना चाहिए। जबकि गीला चारा कौन सा है, जो कि आपका हरा चारा है, गीला चारा भी बोला जाता है, याद रखना हरे चारे को गीला चारा भी बोला जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, 15 से 20 किलो यहाँ पे हरा या गीला चारा खिलाएंगे। जबकि सूखा चारा की अगर बात करें तो 8 से 10 किलोग्राम यहाँ पे सूखा चारा खिलाएंगे। बट यहाँ पे पूछा हुआ है हरे चारे के बारे में, तो यहाँ पे बी क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर क्या होगा, 15 से 20 किलो, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे आपके अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगर 5 की बात करें तो आप देख सकते हो प्रत्येक पशु को प्रतिदिन उसके आहार में खनिज की आवश्यकता होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई आहार का, न्यूट्रिशन का, कि प्रत्येक पशु को प्रतिदिन आहार में कितनी आवश्यकता होती है भाई आपके खनिज की। पहले तो आपको ये होना चाहिए खनिज क्या क्या होते हैं और लवण क्या होते हैं, यहाँ पे याद रखना आपको, ठीक है। खनिज और लवण क्या होते हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे किसके बारे में पूछा हुआ है, खनिज यानी मिनरल के बारे में, यानी प्रत्येक यानी every animal required minerals in every day, कितनी आवश्यकता होती है भाई एक पशु को अगर खनिज की आवश्यकता, तो याद रखना यहाँ पे पशु को जो है खनिज की अगर आप आवश्यकता पूछे प्रतिदिन तो 30 से 35 ग्राम is the right answer क्या होगा, बी is question का क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर होगा। एक पशु को प्रतिदिन 30 से 35 ग्राम यहाँ पे उसको खनिज लवण की आवश्यकता होती है, सॉरी खनिज की आवश्यकता होती है। लवण की अगर बात करें तो लवण में 25 से 30 ग्राम लवण की आवश्यकता होती है। खनिज पूछे तो कितनी, याद रखना, मिनरल पूछे तो कितनी, 25 से 35 ग्राम। जबकि अगर आपसे लवण पूछे यानी साल्ट के बारे में पूछे, ठीक है, तो साल्ट कितना लगता है भाई, तो साल्ट याद रखना 25 से 30 ग्राम यहाँ पे प्रतिदिन साल्ट की आवश्यकता होती है। ये क्वेश्चन याद रखना, पूछ सकता है एग्जाम में, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर क्या होगा, 30 से 35 ग्राम, क्योंकि खनिज पूछा हुआ है, लवण आप याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 6 की, ठीक है। इसमें बहुत के स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पे जो है क्या रहता है, कंफ्यूजन रहता है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 6 आप देख सकते हो, गुप्त ऋतुकाल यानी साइलेंट हीट की यहाँ पे बात हुई है, तो आपको बिल्कुल पता चल गया होगा साइलेंट हीट किसके बारे में यहाँ पे बात चल रही है। गुप्त ऋतुकाल का प्रमाण अधिक होता है भाई, जो साइलेंट हीट है उसमें किसमें अधिक जो है अपने को देखने को मिलता है, किस पशु में यहाँ पे साइलेंट हीट मतलब जिसको गुप्त ऋतुकाल बोलते हैं, तो क्या आंसर होना चाहिए भाई आपका, काऊ में देखने को मिलता है क्या, सीप यानी भेड़ में, या बफेलो में, या गोट में। तो यहाँ पे अधिकतर जो है ये ऋतुकाल की समस्या या मध्यकाल की समस्या हो या मध्य चक्र की समस्या हो, वो अधिकांशतः आपकी बफेलो में देखी गई है, ठीक है। आपने देखा होगा बफेलो में अधिकांश समस्या देखी गई है ये जो कि गुप्त ऋतुकाल की, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। साइलेंट हीट की अगर समस्या कहीं भी क्वेश्चन आए आपको, साइलेंट हीट अगर पूछा हो ना, तो बफेलो में बहुत ज्यादा समस्या पाई जाती है आपकी साइलेंट हीट की, है ना। गुप्त ऋतुकाल की समस्या सबसे ज्यादा किसमें देखने को मिलती है, तो बफेलो में, याद रखना। बोबेलस में सबसे ज्यादा अपने को देखने को मिलती है कौन सा, गुप्त ऋतुकाल की समस्या। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपके 7 की, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका क्वेश्चन, जो कि आपका एनिमल एनाटॉमी से बिलोंग करता है क्वेश्चन, और एनिमल एनाटॉमी से आपको पता है क्वेश्चन 100% आता है एग्जाम में और आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 की हम बात करते हैं, पशुओं की लार में कौन सा पाचक एंजाइम पाया जाता है? Which digestive enzyme present in animal saliva. जो पशुओं की लार होती है उसमें कौन सा पाचक एंजाइम देखने को मिलता है? बताएं भाई, टाइलिन होगा क्या, ऑक्सीटोसिन होगा क्या, ट्रिप्सिन होगा क्या, नॉन ऑफ these. क्या राइट आंसर होगा भाई आप लोगों के अकॉर्डिंग? पशुओं की लार में कौन सा पाचक एंजाइम देखने को मिलेगा? बताएं भाई, कौन सा पाचक एंजाइम पाया जाएगा पशुओं की लार में? तो आपको पता है पशुओं की लार में ना तो टाइलिन पाया जाता है, क्योंकि टाइलिन जो है आपको पता है जो जुगाली नहीं करते, नॉन रोमांटिक पशु है, उनमें आपको यहाँ पे टाइलिन देखने को मिलता है। जबकि ऑक्सीटोसिन आपको पता है मिल्क का लैक्टेशन में मदद करता है ऑक्सीटोसिन, है ना, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका ट्रिप्सिन है, ट्रिप्सिन ये भी एक प्रकार का जो आपका एंजाइम है ट्रिप्सिन। तो यहाँ पे पूछा हुआ पशुओं की लार में, तो पशुओं की लार में यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई एंजाइम नहीं पाया जाता। क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर क्या होगा? None of these is a right answer, है ना। पशुओं की लार में कोई भी पाचक एंजाइम नहीं पाया जाता है, याद रखना। सबसे पहले आपको एक कुछ टॉपिक इसके बारे में बता दूं, लार के बारे में। तो जो पशुओं की लार होती है उसमें 80% आपको वाटर देखने को मिलता है, ठीक है, एक पॉइंट याद रखना। सेकंड, यहाँ पे जो पशुओं की लार होती है, सलाइवा होती है, उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट की अधिकता होती है। किसकी? सोडियम बाइकार्बोनेट की उसमें अधिकता होती है, इसलिए उसका पीएच कितना होता है, इसलिए वो क्षारीय होती है, उसका पीएच 8.5 के आसपास जो आपकी जो सलाइवा होती है उसका पीएच 8.5 के आसपास होता है, मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट की अधिकता होती है, लार कैसी होती है, क्षारीय होती है। तो इस चीज को आपको याद रखना, एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। 80% वाटर होता है पशुओं की लार में, याद रखना। और एक और बात आप याद रखना, प्रति पशु प्रतिदिन 150 से 200 जो आपकी यहाँ पे 150 से 200 किलो यहाँ पे पशु जो है लार आपकी बाहर निकालता है प्रतिदिन। तो इस चीज को भी आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 8 की। एक मादा भेड़ को जगह देनी चाहिए, how much space should be provided for each ewe. Ewe किसको बोला जाता है? मादा को, भेड़ के मादा को बोला जाता है यू, है ना, याद रखना। यहाँ पे यू की बात हुई है ना, तो भेड़ के मादा को यू बोला जाता है। क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। तो एक जो भेड़ की मादा होती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक मादा के लिए कितनी जगह की आवश्यकता होनी चाहिए भाई, ये जो क्वेश्चन है आपका, ठीक है, ये केयर एंड मैनेजमेंट से पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक मादा भेड़ को जगह देनी चाहिए, कितनी जगह लगेगी भाई? लगभग 10 वर्ग फीट, लगभग 20 वर्ग फीट, लगभग 40 वर्ग फीट या लगभग 60 वर्ग फीट। तो भाई यहाँ पे 40 60 बिल्कुल यहाँ पे रॉन्ग आंसर है, 60 तो किसी भी हालत में आंसर नहीं हो सकता। तो एक भेड़ के लिए यहाँ पे सही सुटेबल जो आंसर रहेगा वो लगभग 20 वर्ग फीट जगह की आवश्यकता होती है। याद रखना, एक भेड़ को कितनी जगह की आवश्यकता होती है, तो लगभग 20 वर्ग फीट जो है जगह की आवश्यकता होती है एक भेड़ को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक है, आ सकता है एग्जाम में। अब ये क्वेश्चन क्योंकि आए नहीं हुए एग्जाम में एक भी बार।
क्वेश्चन नंबर 9 की यहाँ पे अपन बात करेंगे कि 1 लीटर, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, डेयरी से बिलोंग करता हुआ क्वेश्चन है कि 1 लीटर भैंस के दूध में दुग्ध शर्करा की मात्रा लगभग होती है। जो 1 लीटर अगर भैंस का दूध है तो उसमें दुग्ध शर्करा यानी जो आपका मिल्क शुगर होती है, लैक्टोज होती है, ठीक है, आपको सभी को पता है मिल्क शुगर क्या होती है, लैक्टोज। तो दुग्ध शर्करा की मात्रा लगभग कितनी होगी भाई? How much lactose present in 1 litre milk of buffalo, कितनी होगी भाई? 5 ग्राम होगी क्या, 30 ग्राम होगी, 50 ग्राम होगी या 75 ग्राम होगी? क्या राइट आंसर होना चाहिए आपका? 1 लीटर भैंस के दूध में दुग्ध शर्करा लगभग होती है, कितनी होती है? तो याद रखना 50 ग्राम के आसपास यहाँ पे होती है, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 9 का? सी राइट आंसर होगा। 50 ग्राम के आसपास जो है शर्करा पाई जाती है 1 लीटर अगर भैंस का दूध है, लगभग में अप्रोक्स में यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है, ये तो याद रखिएगा इस बात को। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे आपके क्वेश्चन नंबर 10 की। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 10 पूछा हुआ है कि घी की 100 ग्राम मात्रा से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है भाई? घी की जो घी है, घी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, डेयरी में घी बहुत महत्वपूर्ण है। घी की मेथड है ना, घी को निकालने की मेथड वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बिल्कुल मतलब वो जो डेयरी टॉपिक में घी, पनीर हुआ आपका, दही हुआ या रबड़ी हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको एक बार देख लीजिएगा। तो घी की 100 ग्राम मात्रा से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? How much energy obtain from 100 gram ghee. तो 100 ग्राम घी से अपने को कितनी एनर्जी मिलेगी? तो 100 ग्राम घी से याद रखिएगा 930 कैलोरी यहाँ पे आपको एनर्जी प्राप्त होगी। 100 ग्राम घी से कितनी एनर्जी? 930 कैलोरी। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 10 का बी राइट आंसर होगा, याद रखना सभी लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 930 कैलोरी ऊर्जा मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 की कि नमकीन मक्खन में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, नमकीन जो मक्खन होता है, नमकीन मक्खन में पानी का प्रतिशत होना चाहिए। How many percentage of water present in salty water. जो नमकीन मक्खन होता है इसमें पानी कितने परसेंट होता है भाई? तो नमकीन मक्खन में पानी यहाँ पे आपको 16% देखने को मिलता है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप ले सकते हो यहाँ पे 8%, 16%, 18% या 20%। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा आपका 16%। 16% यहाँ पे आपको पानी का प्रतिशत देखने को मिलेगा साल्टी वाटर में, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 12 की। तो ये थोड़ा सा घुमाया हुआ क्वेश्चन है और न्यू क्वेश्चन है, ठीक है, पोल्ट्री से पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका। कुछ ही समय पहले मध्य प्रदेश के कुछ भागों में बर्ड फ्लू नामक बीमारी से पोल्ट्री फार्म को बहुत हानि हुई थी। इस बीमारी के जिम्मेदार वायरस कौन सा था बर्ड फ्लू के लिए? स्पेशली आपको यहाँ पे क्या याद रखना है कि बर्ड फ्लू किससे फैलता है, बस आपको और भी कोई चीज याद रखनी है। मध्य प्रदेश में फैला था अभी उस लेटेस्ट मतलब कोरोना का टाइम चल रहा था, उस टाइम पे बर्ड फ्लू फैला था, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा हुआ कि बर्ड फ्लू के लिए जिम्मेदार वायरस कौन सा है, तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हो H5N2, H1N5, H5N1 या N1H5। तो क्या आपका राइट आंसर होगा, किस किस वायरस के जो है यहाँ पे बर्ड फ्लू फैला हुआ था, तो उस वायरस का याद रखना आप H5N1, ठीक है, H5N1 नाम का एक वायरस था जिससे यहाँ पे बर्ड फ्लू फैला हुआ था। क्वेश्चन नंबर 12 का सी राइट आंसर होगा, आपको याद रखना है H5N1, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 13 की। तो ये भी आपका पोल्ट्री से बिलोंग करता हुआ क्वेश्चन है कि मुर्गी के मांस में सामान्यतः कितने प्रतिशत प्रोटीन होता है? Generally how much protein percentage in poultry meat. भाई पोल्ट्री मीट होता है उसमें कितनी प्रोटीन देखने को मिलती है? ऑप्शन भी आप देख सकते हो 4%, 11%, 20%, 36%। तो कितने परसेंट भाई मुर्गी के मांस में प्रोटीन होता है? तो मुर्गी का जो मांस होता है उसमें प्रोटीन आपका होता है 20%, याद रखना 20% उसमें प्रोटीन पाया जाता है मुर्गी के मांस में। तो क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर क्या होगा? सी आपका क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपकी 14 नंबर क्वेश्चन की, ठीक है। ये भी आपका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो कि आपका ब्रीड से क्वेश्चन है, ठीक है, नस्लों से, उससे भी दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं नस्लों से, एक गाय से और कभी कभी भेड़ या बकरी से भी पूछ लेता है। भारत में बकरी की कौन सी नस्ल मांस और चमड़ा के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में ऐसी कौन सी नस्ल है बकरी की जो मांस और चमड़ा दोनों के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? Which of the following goat breed of India is rearing for excellent meat and skin production? तो क्या आंसर होगा आप लोग के अकॉर्डिंग? गद्दी, आसम हिल, ब्लैक बंगाल या फ्रीजियन? क्या राइट आंसर है भाई? कौन सी ऐसी बकरी की नस्ल है जो चमड़ा और मांस के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है? तो चमड़ा और मांस के लिए यहाँ पे ब्लैक बंगाल सबसे बेस्ट ब्रीड मानी जाती है, मांस के लिए तो सबसे बेस्ट मानी जाती है, याद रखिएगा। मांस के लिए अगर आपसे कभी कोई पूछे मीट के लिए तो राइट आंसर क्या होगा? Black Bengal. Black Bengal is the right answer. मांस और चमड़ा प्रोडक्शन के लिए ब्लैक बंगाल सबसे अच्छी नस्ल मानी जाती है, ठीक है, याद रखना। जबकि ऊन के लिए यहाँ पे पूछे तो गद्दी भी आप ऑप्शन में गद्दी ले सकते हो, ठीक है। फ्रीजियन भी आपकी मांस वाली नस्ली है, बट यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक बंगाल से बेस्ट है, यहाँ पे ब्लैक बंगाल बेस्ट है फ्रीजियन से, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपके 15 की, तो आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा हुआ है कि भारत की वह जाति जिसके सिर उठाकर चलते हैं, मतलब जिसके जो पशु होते हैं जाति के, गाय की वह जाति जिसके पशु सिर उठाकर चलते हैं, है ना। Head up on, head up of walking which cow breed, ऐसी कौन सी गाय की नस्ल है, मतलब जाति है जिसके जो है पशु सिर उठाकर चलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत से स्टूडेंट्स ने पूछा हुआ भी था और ये डाउट में भी था, तो इसका आंसर आप लोग याद रखना, हरियाणा के जो है बैल भी हो या हरियाणा के पशु हो, तो इसके जितने भी जो है पशु या जाति के जो गाय की जो जाति है उसमें हरियाणा जो है, हरियाणा के जितने भी पशु है वो सारे सिर उठाकर चलते हैं, ठीक है। इसके बहुत फेमस हैं, किसान इसको बहुत पसंद करते हैं। हरियाणा के जो खासतौर से जो सांड होते हैं, हरियाणा के सांड को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है किसानों के द्वारा, ठीक है, क्योंकि एक दुईकाजी में बहुत ही फेमस ब्रीड है आपकी, डबल पर्पस ब्रीड बहुत ही बेस्ट ब्रीड है, ठीक है। दुईकाजी कार्यों के लिए किसान को बहुत ही पसंद आती है हरियाणा ब्रीड। तो इसके जो बैल होते हैं वो ज़्यादा अधिकतर क्या होते हैं, सिर उठाकर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15 का यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होगा? ए राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका 16 कि क्रीम का उपयुक्त मंथन तापक्रम है। भाई क्रीम का उपयुक्त मंथन तापक्रम क्या है? Suitable churning temperature of cream. Cream का भाई सुटेबल टेम्परेचर क्या है? चर्निंग टेम्परेचर 18 से 20 सेल्सियस, 9 से 11 सेल्सियस, 24 से 28 सेल्सियस या 28 से 31 सेल्सियस। तो क्या आंसर होगा भाई?
Cream का उपयुक्त मंथन टेम्परेचर क्या होगा? तो क्रीम का जो मंथन उपयुक्त टेम्परेचर है वो 9 से 11 सेल्सियस, याद रखना 9 से 11 Celsius is the right answer. Cream का मंथन ताप जो आपका चर्निंग टेम्परेचर होता है वो 9 से 11 सेल्सियस होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 की, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये एनिमल ब्रीड से संबंधित क्वेश्चन है। किस गाय का दूध सुनहरा पीला होता है? सुनहरा पीला भाई कौन सी ऐसी गाय की नस्ल है जिसका दूध आपको सुनहरा पीला होता है? Which dairy breed milk is golden yellow is colour, मतलब गोल्डन येलो कलर होता है दूध का। तो जर्सी, शॉर्ट हैन, गर्नसी, आयरशायर। क्या राइट आंसर होगा भाई आपका? आयरशायर है ना। आयरशायर जो आपकी, सॉरी यहाँ पे जो गर्नसी आपकी ब्रीड है ये आपकी सुनहरे जो है पीले दूध के लिए बहुत ही फेमस ब्रीड मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? सी, गर्नसी। गर्नसी जो है आपकी जो सुनहरे पीले दूध के लिए बहुत ही फेमस ब्रीड है, क्योंकि इसके दूध में आपको बीटा कैरोटीन अधिक देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखना बीटा कैरोटीन अधिक दूध देखने को मिलता है गर्नसी के दूध में। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 का सी राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 18 की कि एक मुर्गी वर्ष भर में औसत अंडे देती है, एवरेज की बात कर रहा है, ठीक है, औसत अंडे देती है, average egg given by poultry in a year, मतलब एक मुर्गी वर्ष भर में औसत कितने अंडे देगी, ठीक है। स्पेसिफिक किसी ब्रीड के बारे में यहाँ पे बात नहीं की है, यहाँ पे बात की है उसने औसतन यानी एवरेज के बारे में। तो क्या आंसर होगा भाई? 15 से 20 या 10 से सॉरी 100 से 150, 150 से 200 या 200 से 250। क्या राइट आंसर होगा? औसत एवरेज अंडे अगर पूछेंगे तो एवरेज अंडे 50 से 100 अंडे is the right answer, ठीक है। आपकी देसी ब्रीड बहुत सारी आपको देखने को मिल जाएंगी, बट यहाँ पे औसत पूछा हुआ है तो 50 से 100 अंडे एवरेज अगर मान के चलें तो यहाँ पे राइट आंसर ए होगा, ठीक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे हम एंथ्रेक्स बीमारी का सबसे पहले टीका जो है किसने बनाया था भाई? एंथ्रेक्स का वैक्सीन के बारे में बात पूछा हुआ है अपने से कि first time anthrax vaccine made by, भाई आपका जो एंथ्रेक्स है मतलब इसमें 100% आपका जो है मोर्टेलिटी रेट है, यानी मृत्यु दर कितनी है इसमें 100%, किसी को हो गया तो 100% उसको मरना है। और सबसे ज़्यादा किसको प्रभावित करती है तो आपको पता है भेड़ को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है आपकी जो ये एंथ्रेक्स है। और एंथ्रेक्स ऐसी बीमारी है जो पशुओं से मनुष्यों में भी फैलती है। तो ये चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में इनको याद रखना आप लोग, ठीक है। एंथ्रेक्स का वैक्सीन सबसे पहले किसने बनाया? किसने बनाया भाई एंथ्रेक्स का सबसे पहले vaccine? Louis Pasteur, John Ray, Edward या नॉन ऑफ this. क्या राइट आंसर होगा? तो एंथ्रेक्स का सबसे पहले वैक्सीन बनाया था लुइस पास्चर ने, याद रखना लुइस पास्चर ने आपका सबसे पहले वैक्सीन बनाया था एंथ्रेक्स का। एंथ्रेक्स बहुत ही भयंकर आपकी डिसीज है, ठीक है, जो कि जीवाणु के द्वारा होती है आपकी, ठीक है, याद रखना बेसिलस एंथ्रेक्स जो एक बैक्टीरिया होता है उसके कारण यहाँ पे ये बीमारी होती है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20 की, तो ये डेयरी से बिलोंग करता हुआ क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन नंबर 20 कि दूध में कौन सा फॉस्फोलिपिड सबसे अधिक होता है? कौन सा फॉस्फोलिपिड भाई सबसे अधिक होगा? ये तीनों आपके यहाँ पे फॉस्फोलिपिड है, बट ये तीनों फॉस्फोलिपिड में से कौन सा ऐसा फॉस्फोलिपिड जो आपको मिल्क में सबसे अधिक देखने को मिलेगा? Which phospholipid is most commonly in milk?
तो एक लेसिथिन है आपका, लेसिथिन मोस्ट कॉमन यहाँ पे फॉस्फोलिपिड है, तो याद रखना ये मिल्क में आपको तीनों फॉस्फोलिपिड की अपेक्षा ज़्यादा देखने को मिलता है लेसिथिन, ठीक है। लेसिथिन, सेफेलिन और स्फेनोमाइलिन ये आपकी क्या है, फॉस्फोलिपिड है। तो इसमें लेसिथिन आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर 20 का ए राइट आंसर होगा आपका। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की कि गैस्ट्रोटिन नामक हार्मोन्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अधिकतर स्टूडेंट्स को गलत भी करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, याद रखना, ठीक है। गैस्ट्रिटिन नामक हार्मोन्स का उत्सर्जन होता है कहां से भाई? ये गैस्ट्रिटिन हार्मोन सिक्रेशन करता है कहां से करेगा? आंत से करता है क्या? इंटेस्टाइन, स्टोमक यानी अमाशय, पेनक्रियाज यानी अग्नाशय या यकृत यानी लीवर। कहां से गैस्ट्रिटिन जूस निकलेगा बताएं भाई? तो गैस्ट्रिटिन जो आपका जूस है वो कहां से निकलता है? जो आपकी आंत अमाशय है, जो आपका स्टोमक है, वहां से गैस्ट्रिटिन जूस निकलता है, याद रखना, ठीक है। कहां से उत्सर्जित होता है? तो गैस्ट्रिटिन जूस आपका अमाशय यानी स्टमक से निकलता है। इस क्वेश्चन को याद रखना, क्वेश्चन नंबर 21 को, ठीक है, अमाशय से निकलता है, ना कि बहुत से स्टूडेंट्स क्या लगा देते हैं, कई तो स्टूडेंट्स यहाँ पे पेनक्रियाज और यकृत चूज कर लेते हैं। यकृत से आपका पित्तरस निकलता है, ठीक है, आपको सभी को पता है कौन सा रस निकलता है, पित्तरस निकलता है, याद रखना, इसको बाइल जूस बोलते हैं। बाकी यहाँ पे जो आपका अमाशय से क्या निकलेगा, गैस्ट्रिटिन नामक जूस, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22 की, दूध सुखाने का उद्देश्य होता है। आपको पता है दूध बहुत से जो बड़े बड़े डेयरी फार्म वो क्या करते हैं, पशुओं को मतलब लगती एक टाइम तक लगती रहती है, लेकिन उसके पहले ही बहुत सारे जो है ग्वाले क्या करते हैं, बड़े बड़े डेयरी फार्मों पर उनको लगाना बंद कर दिया जाता है, मतलब उसको पशुओं को सुखा दिया जाता है, ठीक है। तो उसका उद्देश्य क्या होता है भाई सुखाने के? ऑप्शन भी आप देख सकते हो, स्वास्थ्य की क्षतिपूर्ण का पूरा करना, जो स्वास्थ्य में मतलब कमी हुई है उसको पूरा करना, recover of health. Option number B आप देख सकते हो शरीर में पर्याप्त पोषक स्तर बनना। ऑप्शन नंबर सी आप देख सकते हो स्वस्थ बच्चे पैदा करना। ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल तीनों काम यहाँ पे किए जाते हैं गाय को पशु को सुखाकर। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा 22 का डी राइट आंसर है आपका, ठीक है। इसलिए पशुओं को यहाँ पे सुखाया जाता है, स्वास्थ्य अच्छा हो और पर्याप्त पोषण मिले और बच्चे अच्छे पैदा हों, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 23 की कि दुग्ध ज्वर के लिए कौन सा टीका लगवाना चाहिए। Which vaccine should be use in milk fever disease. अगर मिल्क फीवर किसी को हो गई पशु को तो उसमें कौन सा टीका लगवाना चाहिए। पहले तो आपको पता होना चाहिए मिल्क फीवर में क्या होता है। मिल्क फीवर सभी बीमारियों में एक इकलौती ऐसी बीमारी है जिसमें टेम्परेचर क्या होता है, लो होता है। बाकी सभी जितनी भी आपकी डिसीज होती हैं उसमें टेम्परेचर क्या होता है, बढ़ता है। बट दुग्ध ज्वर में क्या होता है, टेम्परेचर कमता है, पशु के जो है नॉर्मल टेम्परेचर से भी बहुत कम टेम्परेचर पहुंच जाता है। तो याद रखना इकलौती ऐसी बीमारी है, इसको milk of magnesia, milk of calcaemia भी इसको बोलते हैं दुग्ध ज्वर को, ठीक है।
तो दुग्ध ज्वर के लिए कौन सा टीका लगवाना चाहिए भाई? तो आप देख सकते हो पेनिसिलिन, कैल्शियम बोरोग्लूटोनेट, ठीक है, टेरामाइसिन या नॉन ऑफ this. तो यहाँ पे कैल्शियम, सीधी सीधी बात है, हाइपोकैल्सीमिया इसको बोलते हैं, इसलिए यहाँ पे कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट का जो है यहाँ पे टीका लगवाना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 23 का बी राइट आंसर है, याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे सारे क्वेश्चन न्यू क्वेश्चन है आपको यहाँ। तो क्वेश्चन नंबर आप यहाँ पे 24 देख सकते हो, भारत के कुल पशुधन की गाय की कितने प्रतिशत हिस्सेदारी है? टोटल जो है आपकी गाय भैंस यहाँ पे मिला, गाय भैंस भेड़ बकरी इन सभी को इकट्ठा करके तो जो कुल पशुधन बनता है उसमें गाय की कितने परसेंट की हिस्सेदारी है, यहाँ पे ये पूछा हुआ कितने परसेंट की हिस्सेदारी है भाई, गाय अपनी जो गाय की कितने परसेंट की हिस्सेदारी निकल के आएगी। तो यहाँ पे याद रखिएगा ऑप्शन देख सकते हो 21%, 37%, 26% और 12%। तो यहाँ पे जो हिस्सेदारी है वो याद रखना, गाय की यहाँ पे टोटल अगर हिस्सेदारी की बात करें तो 37% के आसपास, 37.8% यहाँ पे हिस्सेदारी किसकी है, गाय की है, ठीक है। 21.505% यहाँ पे भैंस की आपकी हिस्सेदारी है, कुल पशुधन की बात कर रहा हूं मैं आपसे, ठीक है। और आपकी यहाँ पे बात करें अगर तो 26% के आसपास यहाँ पे आपकी बकरी की हिस्सेदारी है, ठीक है, और 12% यहाँ पे आपकी भेड़ की हिस्सेदारी है कुल पशुधन में। याद रखना यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर बी होगा, ठीक है। मैंने आपको सारे बता दिए, भैंस की इतनी 21%, गाय की 37%, 26% बकरी की और 12% भेड़ की, तो इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 की, ठीक है। यहाँ पे भी स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है मद चक्र और मदकाल में, ठीक है, क्या होते हैं। तो गाय का मद चक्र होता है, कितने दिन का होता है भाई गाय का मद चक्र? How oestrus, oestrus अवस्था बोलते हैं। तो गाय का मद चक्र होता है कितने दिन का होता है भाई? 18 दिन का, या 10 से 12 घंटे का, या 12 से 24 घंटे का, या 21 दिन का। तो मद चक्र यहाँ पे जो गाय का होता है वो होता है यहाँ पे 21 दिन का, याद रखना। गाय का मद चक्र कितने दिन का होता है? तो गाय का मद चक्र यहाँ पे 21 दिन का होता है, ठीक है, याद रखना। जबकि मदकाल यहाँ पे कितने घंटे का होता है? तो मदकाल की अगर बात करें आपसे, मद चक्र तो हो गया, कंफ्यूजन नहीं होना आपको एग्जाम में। मदकाल की अगर बात करें तो कितने दिन कितने घंटे का होता है? 12 से 24 घंटे का मदकाल होता है। जबकि मद चक्र की अगर बात करें तो यहाँ पे मद चक्र आपका 21 दिन का होता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 का डी राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 की, very very important question, IMP question, star लगा लें, न्यूट्रिशन संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। गाय के आहार में स्टार्च की मात्रा रखनी चाहिए, भाई कितनी मात्रा गाय के आहार में स्टार्च की रखनी चाहिए? The amount of starch should be kept in the cow. Cow के आहार में कितनी मात्रा रखेंगे बताएं भाई? 550 ग्राम, 650 ग्राम, 450 ग्राम, 350 ग्राम, कितनी मात्रा रखोगे आप स्टार्च की? तो स्टार्च की यहाँ पे जो मात्रा रखेंगे वो 450 ग्राम। क्वेश्चन नंबर 26 का सी राइट आंसर होगा, 450 ग्राम यहाँ पे जो है मात्रा रखी जाएगी स्टार्च की गाय के आहार में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 27, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, स्टार लगा ले इस पे भी।
भेड़ बकरी से अच्छा बच्चा पैदा करने के लिए, भेड़ बकरी से अगर आपको अच्छा बच्चा पैदा करने के लिए आहार में प्रतिदिन दाना और हे की मात्रा होनी चाहिए। एनिमल न्यूट्रिशन के मैंने बहुत क्वेश्चन डाले हैं क्योंकि टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और ऐसे क्वेश्चन आते हैं जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। भेड़ बकरी से अच्छा बच्चा पैदा करने के लिए आहार में प्रतिशत दाना और हे की मात्रा होनी चाहिए। कितने परसेंट होनी चाहिए भाई? 250 ग्राम आपकी जो है यहाँ पे दाना और 500 ग्राम यहाँ पे है। ऑप्शन नंबर 150 ग्राम दाना, 300 ग्राम है। ऑप्शन नंबर सी भी यहाँ पे देख सकते हो, 120 ग्राम दाना और 220 ग्राम है। ऑप्शन नंबर सी 300 ग्राम दाना या 600 ग्राम है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपका? क्वेश्चन नंबर 27 का जो राइट आंसर है 250 ग्राम यहाँ पे दाना और 500 ग्राम यहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर 27 का ए राइट आंसर है, याद रखिएगा। दाना कितना रहेगा? दाना रहेगा 250 ग्राम प्रतिदिन की यहाँ पे बात हो रही है। और हे कितने रहेगा? हे 500 ग्राम। हे आपको पता है एक प्रकार का सूखा चारा ही होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे 28 नंबर क्वेश्चन की कि मुर्गी संख्या में प्रथम राज्य भाई, which state is the first is number of chickens, यानी मुर्गियों की संख्या की बात करें तो प्रथम राज्य कौन सा है? ऑप्शन भी आप देख सकते हो, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान। तो मुर्गियों की संख्या में अगर बात करें तो तमिलनाडु आपका फर्स्ट नंबर पे आता है, ठीक है, याद रखना। सेकंड नंबर पे आंध्र प्रदेश आता है, थर्ड नंबर पर आपका तेलंगाना आता है। और अगर हिस्सेदारी की बात करें तो 120 मिलियन के आसपास आपकी यहाँ पे तेलंगाना में मुर्गी है, ठीक है। आंध्रा की बात करें तो 107 मिलियन के आसपास आपकी आंध्रा में है। तेलंगाना की अगर बात करें तो तेलंगाना में आपकी टोटल 81 मिलियन के आसपास आपकी तेलंगाना में टोटल आपको मुर्गी देखने को मिलेंगी। तो ये जो है डाटा को याद रखना, ठीक। क्वेश्चन नंबर 28 का ए आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके क्वेश्चन नंबर 29 की। तो क्वेश्चन नंबर 29 क्या बोल रहा है आपका कि हरधेनु, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि हरधेनु गाय का उत्पत्ति स्थान, ये गाय की एक नस्ल है हरधेनु, इसका जो है ओरिजिन स्थल क्या है? आप देख सकते हो दिल्ली, उत्तराखंड, हरियाणा या उत्तर प्रदेश। तो हरधेनु का जो है उत्पत्ति स्थान है वो है यहाँ पे हरियाणा, ठीक है, हरधेनु हरियाणा, इससे आप याद रखिएगा हरधेनु का ओरिजिन स्थल क्या है, तो हरियाणा। क्वेश्चन नंबर 29 का सी राइट आंसर है, ठीक है, हरियाणा होगा भैया हरधेनु का उत्पत्ति स्थान, इसको याद रखना इससे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 23 की, और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, आईएमपी क्वेश्चन है ये। दक्षिण भारत में सबसे ज्यादा दूध देने वाली गाय की नस्ल है भाई, कौन सी नस्ल है दक्षिण भारत में आपकी सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन करती है, बताएं भाई कौन सी ऐसी नस्ल है, ठीक है। साहिवाल हो गई आपकी, सिंधी हो गई, गिर हो गई या देवनी। तो क्या आंसर होगा आपका? तो यहाँ पे जो देवनी ब्रीड है ये आपकी कहाँ, इसका उत्पत्ति स्थल आपका आंध्र प्रदेश है, ठीक है। तो ये आपकी दक्षिण भारत की बहुत ही जो है ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 30 का डी राइट आंसर होगा आपका। दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा, यहाँ पे स्पेशली उसने दक्षिण भारत पूछा हुआ क्वेश्चन में, इसलिए यहाँ पे आंसर क्या लेंगे, देवनी राइट आंसर रहेंगे, ठीक है। अगर नहीं पूछा हुआ तो फिर यहाँ पे साहिवाल लेते, याद रखना। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज थी आपकी, और सभी लोग इन क्वेश्चन को लिख लीजिएगा और याद रखिएगा, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो भी चैनल पे नया है वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम, ठीक है भाई।